देश में लोकसभा चुनाव का माहौल है और दिल्ली में कांग्रेस ने उत्तर पूर्वी लोकसभा सीट से JNU छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष रहे kanhaiya kumar को टिकट दिया है और kanhaiya kumar इस बार यहाँ चुनाव मैदान में हैं। इस समय हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं JNU छात्र संघ के मौजूदा अध्यक्ष धनंजय। हम धनंजय से जानेंगे क्या kanhaiya kumar के चुनाव प्रचार में JNU छात्र संघ जाएगा। पिछले जब लोकसभा चुनाव में कन्हैया ने बेगूसराय से चुनाव लड़ा था तो भी छात्र संघ के लोग वहां चुनाव लड़वाने गए थे और पूरी तरह सक्रिय रहे थे। आइए जानते हैं धनंजय से कि इस बार चुनाव में लेकर उनकी क्या तैयारी। जी धनंजय जी, 2015 में JNU छात्र संघ के अध्यक्ष यहाँ kanhaiya kumar थे और इस बार वो दिल्ली उत्तर पूर्वी लोकसभा से प्रत्याशी हैं, तो क्या छात्र संघ के लोग यहाँ चुनाव प्रचार में जाएंगे, kanhaiya kumar को चुनाव लड़ाएंगे?
जी। देखिए, यहाँ छात्र संघ के लोग इस बार जो भाजपा की सरकार है और जो पिछले 10 सालों से है और पूरी तरह से कह लीजिए कि छात्रों के खिलाफ, युवाओं के खिलाफ, किसानों, मजदूरों और महिलाओं के खिलाफ रही है। तो आज के वक्त में ऐसे चेहरों की ज़रूरत है, ऐसे युवाओं की ज़रूरत है कि जो हर वक्त लड़े हैं इस सरकार से युवाओं को हक दिलवाने के लिए, छात्रों को हक दिलवाने के लिए। जब kanhaiya kumar JNU में भी पढ़ रहे थे उस समय भी भाजपा का दमन झेल रहे थे। और सिर्फ kanhaiya kumar की बात नहीं है, और भी अलग अलग जगहों पे आप देखिएगा कि लोग चुनाव, JNU के लोग चुनाव लड़ रहे हैं, तो उसमें एक नाम आता है नालंदा से संदीप सौरभ का भी नाम आता है। वो JNUSU के महासचिव रहे हैं और भाकपा माले से इंडिया गठबंधन की तरफ से लड़ रहे हैं नालंदा में। आप कह लीजिए कि इस सरकार की जो जो दमनकारी नीतियाँ रही हैं उसके खिलाफ बोलने का सवाल हो, हर समय सड़कों पर मौजूद रहें और ऐसे लोगों को, ऐसे छात्रों को, ऐसे युवाओं को जिताना हमारी जिम्मेदारी है। और बतौर जिम्मेदारी लेकर हम kanhaiya kumar, हम संदीप सौरभ और ऐसे अन्य जो भी इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी हैं, जो तरक्की पसंद लोग हैं, जो इस संविधान को बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं, जो इस देश में, इस देश के सामाजिक ढांचे को बेहतर करने की लड़ाई लड़ रहे हैं, उनके पक्ष में हम खड़े हैं और उनके लिए हम बिल्कुल चुनाव प्रचार में जाएंगे। हालांकि मैं बिहार भी जाऊंगा चुनाव प्रचार में, वहाँ से भाकपा माले के अलग अलग सीटों पर मैं जाऊंगा, मौजूद वहाँ पर प्रचार में जाऊंगा। बाकी यहाँ kanhaiya kumar के लिए भी JNU से छात्र जाएंगे और हम एक पूरी ताकत के साथ जाएंगे कि इस बार हालांकि जीत तय है इंडिया गठबंधन के तमाम उम्मीदवारों की और kanhaiya kumar की भी जीत एक तरह से तय है।
kanhaiya kumar को टिकट मिलने के बाद क्या उनसे आपकी कोई बातचीत हुई है, क्या कोई संपर्क?
देखिए, बातचीत का जहाँ तक मसला है कि एक रिश्ता है JNU का kanhaiya kumar के साथ और मौजूदा वक्त पे मैं अध्यक्ष हूँ और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारी जिम्मेदारी है और इंडिया गठबंधन के इस प्रत्याशी के लिए, kanhaiya kumar के लिए, और उनके लिए हमें बिल्कुल बोलना है और एक पूरी ताकत के साथ उनके क्षेत्र में जाकर वहाँ के लोगों को बताना है कि ये लड़ने वाले लोग हैं।
उत्तर पूर्वी लोकसभा सीट जहां से उनको टिकट मिला है kanhaiya kumar को, वो उस क्षेत्र में दंगा भी हुआ था, जैसा आपको पता होगा उत्तर पूर्वी दिल्ली में। तो दंगे में कुछ JNU के लोगों पे आरोप लगे जो स्टूडेंट थे, जैसे शर्जील इमाम हैं या उमर खालिद हैं, वो अभी जेल में भी हैं, उसको लेकर के इस मामले को कैसे देखते
देखिए, यही बात है ना कि जो लोग उस दंगे को बुझाने के लिए गए, वो दंगा हालांकि नहीं था, वो प्रोग्राम था, कह लीजिए कि एक जात, एक विशेष धर्म पर हमला किया गया था। वहाँ पे कपिल मिश्रा जैसे लोग जो बीजेपी के हैं, सड़कों पर खड़े होकर दंगा भड़काने का काम करते हैं, तो वहाँ शर्जील इमाम जैसे लोग, उमर खालिद जैसे लोग और भी अन्य जो JNU के छात्र हैं, वो इस देश में समरसता वापस लाने के लिए, लोगों में मोहब्बत बचा रहे, संविधान बचा रहे, उसकी लड़ाई लड़ रहे थे। लेकिन मौजूदा सरकार सिर्फ मुसलमान होने के नाम पर कह देती है कि ये स्टेट का दुश्मन है और ये देशद्रोही है, सिर्फ मुसलमान होने के नाम पर। तो ऐसे तो देश नहीं चलेगा और ऐसी सरकार भी नहीं चलेगी।
हैं? चुनाव प्रचार की आपने बात की कि बिहार भी आप जाएंगे और यहाँ उत्तर पूर्वी दिल्ली में भी प्रचार करेंगे, तो कैसे क्या आपकी तैयारी है? कुछ आपने प्रचार के लिए टोलियाँ, कुछ टीम क्या बनाई है अपने छात्र संघ के लोगों ने?
बिल्कुल एक टीम जाएगी, बिहार में जाएगी। उसके अलावा अलग अलग माध्यमों से, सोशल मीडिया के माध्यम से, अलग अलग गीतों, नाटकों और इन तमाम ज़रियों से हम जनता के बीच में पहुंचेंगे और इस सरकार का जो छलावा है, जो 10 साल से छलावा है, उसका पर्दाफाश करने के लिए हम निकलेंगे। और फिज़िकल तौर पे भी वहाँ मौजूदगी दर्ज करवा कर भी, सोशल मीडिया के भी ज़रिए, तो इस तरह की एक स्ट्रेटजी हम बनाने जा रहे हैं कि हम हर जगह हमारी मौजूदगी दर्ज हो और जनता का विश्वास और जनता को पता चले कि इस 10 साल वाली सरकार ने, जो बीजेपी की सरकार ने है, उन्होंने उनके साथ क्या किया है और उसी नाम पर वो वोट इंडिया को देने जाएंगे।
तो ये थे धनंजय, JNU छात्र संघ के मौजूदा अध्यक्ष। ETV के लिए दिल्ली से मैं राहुल चौहान।